नमस्कार, ज्योतिष वाणी में आपका स्वागत है। बात करते हैं धनु राशि के बारे में, फरवरी 2023 कैसा रहेगा। यहाँ पे हम आज से वास्तु टिप्स भी बताएंगे। एक एक वास्तु टिप्स हम आपको हर रोज़ बताते जाएंगे। आपके घर के अंदर नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में मंदिर का होना ज़रूरी है। वास्तु के हिसाब से घर के अंदर ईशान कोण में मंदिर रखना बहुत शुभ माना जाता है। मंदिर हमेशा ज़मीन से करीबन ढाई तीन फीट ऊपर रखिए। हमारे जो हमारी कमर होती है उससे मंदिर की दिशा भगवान जो बिठाते हैं वो हमेशा ऊपर होने चाहिए। आइए बात करते हैं धनु राशि के बारे में, फरवरी 2023 कैसा रहेगा, ग्रह गोचर किस हिसाब से है, ग्रहों की स्थिति, नव ग्रहों की स्थिति किस हिसाब से है। अब तक आपने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो को लाइक करने से हमारे जितने भी वीडियोस हैं वो आप तक पहले पहुंचते हैं। नव ग्रहों की स्थिति किस प्रकार से है, आइए बात करते हैं। यहाँ पे फर्स्ट हाउस में बुध रहेंगे, सेकंड हाउस में सूर्य महाराज बैठे हुए हैं, यहाँ पे थर्ड हाउस में शनि और शुक्र की युति हुई है, फिफ्थ हाउस में राहु बैठे हुए हैं, सिक्स्थ हाउस में मंगल बैठे हुए हैं और इलेवेंथ भाव में केतु बैठे हुए हैं। स्थिति यहाँ पे काफ़ी अच्छी है धनु लग्न वालों के लिए और धनु राशि वालों के लिए। यहाँ पे ये प्रिडिक्शन बहुत मायने रखता है क्योंकि धनु राशि वालों के लिए यहाँ पे साढ़े साती जो है वो खत्म हो चुकी है। जनवरी के बाद यहाँ पे साढ़े सात साल जो आपके बीते, तकलीफमय जो समय गया वो यहाँ पे खत्म हो चुका है। बात करते हैं यहाँ पे कैसा रहेगा बिजनेस और कैरियर, जॉब कैसी रहेगी। इसका बिजनेस के कारक ग्रह है भाग्य का मालिक यहाँ पे, यहाँ पे होते हैं सूर्य, और सूर्य बैठे हुए हैं धन स्थान में। बिजनेस आपका काफ़ी अच्छा रहेगा। धन स्थान में सूर्य को होना मतलब फरवरी के महीने में धनु राशि वालों के लिए बिजनेस काफ़ी बढ़िया रहेगा। कोई नई अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है, कोई नया बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट आपको मिल सकता है। जॉब के अंदर अगर आप जॉब करते हैं तो जॉब के अंदर प्रमोशन वगैरह भी यहाँ पे आपको मिल सकता है। हाँ, थोड़ा काम का प्रेशर जो है वो यहाँ पे आपको ज़्यादा रहेगा। पढ़ाई देखी जाती है पंचम भाव से। यहाँ पे राहु महाराज बैठे हुए हैं और पंचम भाव के मालिक यहाँ पे होते हैं मंगल देव, और मंगल बैठे हैं यहाँ पे सिक्स्थ हाउस में।
तो पढ़ाई उतनी ठीक नहीं रहेगी, एंजाइटी होगी, पढ़ाई के अंदर मन नहीं लगेगा, थोड़ा आपको बेचैनी रहेगी। पढ़ाई के अंदर आपको अगर कंसंट्रेशन करना है तो माँ सरस्वती माता का मंत्र जो है वो आप कीजिए, उससे पढ़ाई के अंदर काफ़ी अच्छा लगेगा आपको। प्यार की बात करते हैं तो यहाँ पे धनु लग्न वालों के लिए पंचम भाव में राहु बैठे हुए हैं, काफ़ी टाइम से बैठे हुए हैं। वाणी का आपका बोलना, वाणी जो है बहुत यहाँ पे सोच समझ के बोलनी होगी, क्योंकि यहाँ पे जो भी काम आपका बिगड़ रहा है वो राहु की वजह से बिगड़ रहा है। सप्तम भाव पे यहाँ पे दृष्टि है, सप्तम भाव में यहाँ पे मंगल बैठे हुए हैं। सप्तम स्थान यहाँ पे बिगड़ रहा है क्योंकि पंचम भाव के मालिक यहाँ छठे घर में बैठे हुए हैं। छठा घर कुंडली में अच्छा नहीं माना जाता। यहाँ पे मंगल बैठ के आपके सारे काम जो है वो बिगाड़ रहे हैं। मैरिज लाइफ हो या प्यार या फिर लव रिलेशनशिप हो, उसके अंदर यहाँ पे दिक्कत आ रही है। कुंडली के अंदर आपके शनि और मंगल कहाँ बैठे हुए हैं, उससे आपके लव लाइफ में पता चलता है कि कैसा रहेगा। यहाँ पे मैरिज लाइफ में भी दिक्कतें दिखा रही है, क्योंकि मैरिज लाइफ में मंगल काफ़ी इफेक्टिव होते हैं। छठे घर में मंगल की स्थिति उतनी अच्छी नहीं है। मैरिज लाइफ यहाँ पे संभाल के रखिए, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी डिसीजंस आपको नए नए इस महीने में लेने पड़ सकते हैं। जो भी डिसीजन होगा वो आपकी फेवर में होगा, आपके लिए अच्छा होगा, लेकिन फिर भी दस बार सोच के डिसीजन लीजिएगा। यहाँ पे ओवरऑल देखा जाता है तो धनु राशि वालों के लिए, धनु लग्न वालों के लिए फरवरी का महीना जैसे शनि की डिग्री देखी जाती है, कुंडली के अंदर शनि किस भाव में पड़ा हुआ है उस हिसाब से पता चलता है। और शनि अभी रिसेंटली 17 जनवरी को चेंज हुए हैं, तो शनि जब चेंज होते हैं तो जीरो डिग्री से लेके एक डिग्री तक उनका पावर जो होता है वो फोर्स काफ़ी बड़ा होता है, फोर्स काफ़ी ज़्यादा होता है। तो 17 जनवरी के बाद जो शनि चेंज हुए हैं तो 17 फरवरी तक इसकी इफेक्ट जो है वो आपको दिखाई देगी। हर जगह से आपको काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस दिखेगा, काम में भी आपको बढ़ोतरी मिलेगी। जॉब करते हैं तो उसके अंदर भी आपको थोड़ा, जॉब के अंदर भी थोड़ी आपको भागम दौड़ी करनी पड़ सकती है। यहाँ पे बिजनेस के लिए काफ़ी अच्छा समय है। बने रहिए हमारे साथ ज्योतिष वाणी में। नमस्कार।